जब से इसराइल ने हमास के हमलों का जवाब देने के लिए गाजा में ऑपरेशन शुड़ू किया है तब से इसराइली पीम बेंजामिन नितन्याहू विवादों में घिरते चले जा रहे हैं हमास को जड़ से उखाड फेकने के लक्ष को अब तक नहीं मिली कोई खास सफलता से उनकी खीश तो सब के सामने है ही हमास के कबजे में क्याद अभी भी कई निर्दोश इसराइली बंदकों की रिहाई को लेकर भी नितन्याहू अपनी सरकार और जनता के निशाने पर है इस बीच गाजा में इसराइली बलों की ओर से की जा रही बरबरता और मानुविय करूरता को अबंतर राश्च्वे बिरादरी में नरसंगहार कहा जाने लगा है इसराइल और हमास की जंग का अखाड़ा बन चुका गाजा करीब करीब तबाह हो गया है वहाँ अब लोगों की आबादी नहीं बलकि तूटी फूटी इमारतें, जमी दोज घर और उनके मलबे ही दिखाई दे रहे जो ये बताने के लिए काफी है कि जिस मकसद से इसराइली सिना ने पलटवार शुरू किया था, उसमें उसने काम्याबी की बज़ाए मनहूसी अत्फैला दी है इसराइली बलों के खतरनाक आपरेशन ने गाजा के अस्तुर्त पर ही सवालिया निशान खड़े कर दिये हैं यही वज़ा है कि अब इसराइल के टॉप लीडर्स निशाने पर हैं, खबर आई है कि नितन्याहूब अपने ही घर में गिर चुके है हिब्रू न्यूस की एक रिपोर्ट के माने तो आईडियेफ चीफ आफ स्टाफ हर्जी हलेवी ने इसराइली पीम बिंजमीन नितन्याहूँ को युद के बाद गाजा पर शाशन कौन करेगा, इसका एलान करने में विफल रहने के लिए फटकार लगाई वहीं इसराइल के चैनल 13 ने हलेवी के हवाले से बताया कि अब हम उत्तरी गाजा के सहर जवालिया में एक बार फिर से काम कर रहे हैं, जब तक गाजा में एक निकाय बनाने की कोई राजनेग प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है, जो हमास नहीं है, इसराइल तब तक अप रसला लेने और रणनीती बनाने की अपील की है, इसके अलावा नितन्याहू सरकार के इस अदस्यों ने कथे तोर पर नितन्याहू को चिताब नी दी कि पिछले कुछ हफ्तों में इसराइल के निर्णे लेने की कमी ने सिर्फ जान जोखी में डाली है, इसराइल के चैनल 12 ने दावा किया कि नितन्याहू ने स्ट्रेटिजिक प्लैनिंग को लेकर शीन बेट प्रमुक रोनेन बार के साथ जगड़ा किया था, हाला कि बाद में उन्होंने इसका खंडन भी कर दिया, बता दे कि नितन्याहू और इनकी सरकार को युद्ध के बाद गाजा के प्रबं इसके पीछे की वज़े बताई कि हमास के तरफ फिलिस्टीन प्रादी करण भी इसरायल के अस्तित्व को स्विकार करने से इंकार करता है। झाल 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 झाल